हलो गाइस मेरे नमें शोई कोहत और दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग शायद वेट कर रहा है नोकिया एक सिक्स की इंडिया लॉंचिंग की तो एक बात बोल दो कि नोकिया एक सिक्स बहुत ही जल्दी ग्लोबाली लॉंच होगा इस मांत की इनिस तारीक को ये डिवाइस ग्लोबाली लॉंच होगा नोकिया 6.1 प्लस इस नाम से और गाइस हाली एक और लीक आया है कि नोकिया का एक और निया डिवाइस आने बाला है जिसका नाम है नोकिया X5 और ये device भी इंडिया में शायद जाना जाएगा Nokia 5.1 Plus इस नाम से तो guys आज इस वीडियो में मैं बात करने बाला हूँ Nokia X5 के बारे में Nokia 5.1 Plus के बारे में तो without wasting any more time देखते रहिए इस वीडियो को और let's get started तो guys सबसे पहले एक बात clear कर देता हो कि ये device अभी तक launch नहीं हुआ है 11th July को ये device launch होने वाला था लेकिन कुछ problem आगया है इसलिए launch नहीं हुआ है ये बात side में रखते है मेरा मानना है कि एक week के अंदर अंदर ही ये device launch हो जाएगा सबसे पहले तो launch होगा चाइना में ही तो बात कर अगर इस device की specification की तो बहुत सारी leak आया है इस device के specification related तो सबसे बात कर अगर display की तो display आपको देखने में similar लगेगा एकदम Nokia X6 जैसा Nokia X6 की छोटा भाई जैसा आपको लगेगा और उपर की तरह आपको जो notch देखने को मिलता है वो notch थोड़ा सा बढ़ा है Nokia X6 से बाकी सब एकदम सेम ही है अगर आप पीछे की तरह देखेंगे तो आपको लगबग सेम ही लगेगा Nokia X6 की तरह ही लगेगा ये Nokia X5 camera placement वेगरा सब कुछ ही सेम ही लगेगा आपको camera placement notch भी है तोरह सा बढ़ा है और fingerprint sensor का placement सब कुछ ही सेम ही लगेगा आपको तो बात करेगा है अगर इस device की display के बारे में तो इस device में हमें देखने को मिलेगा 5.84 इंच का AGT Plus वाला display 19.9 aspect ratio के साथ ये device आएगा कि इस device में हमें देखने को मिलता है notch प्रोसेसर की बात करें तो बहुत सारी लीक आया है कि इस device से हमें देखने को मिलेगा MediaTek Helio P60 वाला processor तो ये processor बहुत ही अच्छा होने वाला है और दोस्ता अगर आप देखेंगे Realme 1 को तो इस device का भी बहुत ही performance अच्छा ही है तो प्रोसेसर अच्छा ही है, performance भी इस device का बहुत ही अच्छा रहेगा बात करें गाईस अगर Camera Setup की तो इस device में तो रियर पैनल में हमें Dual Camera Setup देखने को मिलता है Pictures में, sensors की बात करें तो हमें इस device में देखने को मिल सकता है 13MV प्लस 5MV का Dual Area Camera और front में हमें देखने को मिल सकता है 8MV का front camera Nokia X5 इस device में दोसों, बात करेंगा इस device की variant की कॉनसा variant में कॉनसा RAM storage variant में यह device हमें देखने को मिलेगा तो RAM variant हमें देखने को मुलेगा 3 GB, 4 GB और 6 GB और storage variant हमें देखने को मुलेगा 13 GB और 64 GB का और 3000 mAh का battery capacity भी है हमें इस device में देखने को मिलेगा तो काफी अच्छा कासा battery backup हमें देखने को मिल जाएगा इस device में Normally इस device में हमें microwave पोर्ट देखने को लगा headphone jack बगरा सब कुछ देखने को मिल जाएगा और अच्छा ही है ये device और pricing की बात करें तो जो leak आया है उसके हिसाब से ये device चाइना में launch होगा लगबग 10,000 की pricing range में अगर हम convert करें Indian currency में तो इस device का जो lower variant है वो हमें देखने को मिल जाएगा लगबग 8,000 की pricing range में और जो 64,000 वाला variant है higher variant जो होगा वो हमें मिल जाएगा लगबग 10,000 से लेकर 11,000 की pricing range में चाइना में तो अगर आते आते ये device लगबग 11,000 से 12,000 की pricing range में हमें देखने को मिल जाएगा इसका जो higher variant है वो हमें मिल जाएगा और lower variant 10,000 के नीचे ही होगा lower 2 variant 10,000 के नीचे ही हमें देखने को मिल जाएगा इस device का और दूसर सिधा बात करो तो इंडिया में अगर ये device आएगा तो compete करेगा सिधा साथा compete करेगा Realme 1 को और आते आते एक मन लगेगा ही ये इंडिया में आते आते एक मन लगेगा ही August या फिर सेप्टेमबर की महिने में ये device इंडिया में लांच हो सकता है कोई confirmation नहीं है अभी कोई confirmation नहीं है रिलीजी कब होगा चाइना में लेकिन दोसरे एक विक के अंदर अंदर ही ये device चाइना में लांच हो जाएगा हाला कि ये device 11 जुलाई को लांच होने वाला था लेकिन कुछ प्राब्लेम आगया लांच इवेंट में इसलिए लांच नहीं हुआ है ये device मेरा मानना है कि एक विक के अंदर अंदर ही ये device चाइना में लांच हो जाएगा और तब हमें कुछ निउस मिल जाएगा कि कब ये device इंडिया में आ सकता है और हला कि बात कर अगर नोकिया एक सिक्स की तो नोकिया एक सिक्स का भी लांच इवेंट होने वाला है 19th July को ये device ग्लोबली लांच होगा और August के अंदर अंदर ही ये device भी हमें देखने को मिल जाएगा नोकिया एक सिक्स भी और August में भी शायद नोकिया एक स्वाइब इंडिया में लांच हो जाएगा ये मैं आशा करता हूँ और बहुत सरी लीक यही बतर आए तो उमीद करता हो कि आपको ये इन्फोर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा आप मेंसे कितने लोग नोकिया एक स्वाइब कर रहे है आप मुझे बताना नीचे कॉमेंट सेक्षिन में क्या आपको अच्छा लगता है ये डिवाइज कम प्राइस पॉंट में ही लांच होगा दसदर की प्राइसिंग रेज में ही ये डिवाज आमें देखने को मिल आपके लेजाएंट बंदमातरू